नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पे। और हम पढ़ने जा रहे हैं नर्वस सिस्टम, यानी जो तंत्रिका तंत्र है वो क्या होता है, किस किस प्रकार से वहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। हमने एक दो वीडियो पहले बनाई है, उसके बाद हम रेगुलर करते हैं। बीच में वीडियो रुक गई थी पिछली, ठीक है। तो हमने पढ़ना शुरू किया था ह्यूमन ब्रेन यानी मानव का मस्तिष्क क्या है, मस्तिष्क क्या है। तो हमने बताया होगा आपको भी, जो 1200-1400 ग्राम एवरेज वजन होता है, 1350 ग्राम तक महिलाओं में, 1450 पुरुष के अंदर पाया जाता है। इंटेलिजेंस की इसके साथ कोई ज़्यादा संबंध नहीं होता वजन के साथ, ठीक है। फैटेस्ट ऑर्गन है, यानी इसके अंदर सबसे ज़्यादा वसा पाई जाती है। इसके अंदर सी एफ, सी एस एफ पाया जाता है। मैंने वहाँ से शुरू करते हैं, सी एस एफ पाया जाता है। इसके अंदर क्या था, सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड पाया जाता है, फ्लूइड पाया जाता है, आपको पता हो तो। स्पाइनल द्रव इसके अंदर पाया जाता है, ठीक है। द्रव ये क्या करता है, तो मैंने बताया होगा आपको, ये लिम्फ की तरह काम करता है। किसकी तरह काम करता है? लिम्फ। जिस प्रकार हमारे शरीर के अंदर लसिका काम करती है, उसकी जगह ये सी एस एफ पाया जाता है, ठीक है ना। कनेक्टिविटी जो करने के लिए, एक दूसरे की इंफॉर्मेशन को एक दूसरी जगह पहुंचाने के लिए। दूसरी बात, इसके अंदर जो होता है ये ऑक्सीजन जो सेल होते हैं उनको ऑक्सीजन वगैरह सप्लाई करने के लिए या ग्लूकोज वगैरह या वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जो ब्रेन होता है तो वो किस में कवर्ड होता है, तो वो स्कल यानी कपाल के अंदर पाया जाता है। किस में पाया जाता है? कपाल में, ठीक है। तो आपसे पूछ ले वो कपाल के अंदर किससे, brain covered by cranial neuron, sorry cranial bone, ठीक है। यह क्रेनियल, देख लेना थोड़ा, हड्डी से ढकी होती है, ढका होता है, ठीक है। इसके बाद it's cover by meninges layer या मेम्ब्रेन, यह है मेनिंजिस परत से ढका होता है, ठीक है। तो मेनिंजिस परत है, क्रेनियम बोन, ये जो बोन होती है ना, क्रेनियम बोन, क्रेनियल बोन, ठीक है, तो ये बोन क्या करती है, मतलब इसके क्या करती है, तो प्रोटेक्ट टू ब्रेन, ठीक है, तो ये दिमाग की सुरक्षा करती है, आपकी सुरक्षा, दिमाग की सुरक्षा करने का काम करती है। ये बात हमने पीछे वाले लेक्चर के अंदर नहीं पढ़ी होगी। दिमाग की सुरक्षा, ये यानी ये जो है ना, ये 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 इसे पूरी कितनी हड्डियों से मिला के बनाए, तो आप कहोगे जी कपाल, आप कहोगे जी कपाल, ठीक है ना, खोपड़ी, स्कल को हम वैसे खोपड़ी बोलते हैं, तो कपाल के अंदर होता है। कपाल के अंदर कितनी हड्डियां पाई जाती है, तो आठ हड्डियों से मिलकर बना होता है क्रेनियल बोन, ठीक है ना, क्रेनियम बोन, ठीक है। तो आठ हड्डियों से मिलकर बना, आठ हड्डियों से ढका होता है हमारा क्या, दिमाग। क्या ढका होता है हमारा दिमाग, आठ हड्डियों से ढका होता है। और हड्डियां जो आठ एक दूसरे से जुड़ी होती है ना, एक दूसरे से जुड़ी होती है, तो जुड़ी होती है तो इसका मतलब इसके अंदर जॉइंट पाया जाता है। और जॉइंट कौन सा पाया जाता है, फाइब्रस जॉइंट पाया जाता है। याद रखना, फाइब्रस जॉइंट ये सबसे hardest, hardest and strongest joint होता है हमारे शरीर का, ठीक है ना। तो आपकी जो हड्डियां है ना, हड्डियां हड्डियां हड्डियां, ये एथेनॉइल, एसिपिटल, टेम्पोरल, फ्रंटल, ठीक है ना, इन आठ हड्डियों से सेफेनॉइड, एथेनॉइड, फ्रंटल, ओसिपिटल, ठीक है, टेम्पोरल, पेरिएटल, इन आठ हड्डियों से मिलकर बना होता है आपका क्रेनियम यानी कपाल। और कपाल के अंदर स्थित होता है आपका दिमाग। और दिमाग के अंदर उस बोन के नीचे, अब ये मान लो ये बोन है आपकी, ये बोन है, ये तो आपकी हड्डी हो गई, मान लो ये हड्डी है, हड्डी के नीचे तीन लेयर पाई जाती है और तीनों लेयर को मिला के बोलते हैं मेनेंजिस। क्या बोलते हैं, मेनेंजिस लेयर बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं, मेनेंजिस लेयर। यानी हड्डी के नीचे भी एक परत पाई जाती है, मांसपेशियां की परत बोल सकते हो आप उसको, ठीक है। तीन झिल्ली है, तीन परत से मिलकर बनी होती है, मेनेंजिस मेम्ब्रेन कह सकते हो, मेनेंजिस लेयर कह सकते हो, परत, ठीक है ना। ये भी आगे तीन सब लेयर के अंदर बंटी होती है आपके, ये कह सकते हो, ठीक है। तो ये आठ हड्डियां, और जिसके अंदर जो जॉइंट पाया जाता है ना हड्डियों, सबसे हार्डेस्ट जॉइंट होता है हमारा यहाँ पे, ठीक है ना। इसके अंदर कपाल जो होता है उसकी हड्डियों में कौन सा जॉइंट होता है, फाइब्रस। फाइब्रस को हम बोलते हैं तंतु में जोड़, तंतु में संधि, ठीक है। और वो सबसे मजबूत और सबसे कठोर जॉइंट होता है, याद करके लिख लेना साइड में, ठीक है ना। कहाँ पाया जाता है, यहाँ पाया जाता है केवल। क्लियर हुई बात।
तो कितनी हड्डियां हमारे दिमाग की सुरक्षा करती है? आठ हड्डियां, ठीक है। अब मेनेंजिस लेयर है ना, उसके अंदर सब लेयर पाई जाती है, यानी उपपरत कह दो, तीन उपपरत पाई जाती है। क्या पाई जाती है? उपपरत, उपपरत यानी ऊ से तीन बना लो आप, तीन उपपरत पाई जाती है। आप खेत में क्या डालते हो? गेहूं में क्या डलता है? कपास में क्या डलता है? डीएपी, ठीक है ना। क्या डलता है? डीएपी, डीएपी यानी ड्यूरामेटर, ड्यूरामेटर, आर्कोइड मैटर और पायामेटर, ठीक है। स्पेलिंग ये होनी चाहिए शायद ना, पायामेटर। तो तीन प्रकार की आपकी परत पाई जाती है। आपसे पूछे, ठीक है, मैनेजेस लेयर है वो भी क्या करती है? सुरक्षा करने का काम करती है, हमारे दिमाग को प्रोटेक्ट करने का काम करती है। यानी आपको थोड़ा सा ऐसे झटका लगा, अब ये झटका यहाँ पर यानी इसके अंदर क्या गया है, अब जो हम कह सकते हैं झटका, उसको अब्जॉर्ब करने का, सोखने का काम करती है झटके को, ठीक है ना। ये काम कौन करेगी? हमारी परत करेगी। केमिकल रिएक्शन वगैरह से बचाएगी, हड्डियों से अलग बनाने का काम करेगी दिमाग को, क्योंकि दिमाग एक सॉफ्ट चीज़ है, उसको बिल्कुल भी कुछ भी चीज़ टच हुई तो आपको क्या हो सकते हैं, आपको पागलपन के दौरे आने भी शुरू हो सकते हैं, आपका दिमाग डेड भी हो सकता है, आप भूल भी सकते हैं, पता नहीं कौन सी रग दब जाए, ठीक है ना। तो इसलिए मैनेजेस लेयर होती है, तीन पर, तीन परत होती है इसके अंदर, ठीक है ना। जैसे ये, ये और ये, तीनों को मिला के एक को डी बोला, दूसरे को ए बोला, तीसरे को पी बोला, और तीनों इकट्ठे जब होती है तो इसको क्या बोला? मेनिंजिस बोला, मेनिंजिस बोला, मेनिंजिस बोला, क्या बोला? मेनिंजिस, ठीक है ना। मेनिंजाइटिस रोग हो जाता है, इसके अंदर सूजन आ जाती है। तो तीन परतों से मिलकर बना है मेनिंजिस, ठीक है, तीन परत है। तो आपसे पूछ ले आउटर सबसे ऊपर वाली कौन सी है, ठीक है, आपसे पूछ ले मिडल वाली कौन सी है, और ठीक है आपसे पूछ ले इनर या इंटरनल लेयर कौन सी है। तो सबसे बाहर की परत है उसका नाम क्या है? ड्यूरामेटर। मध्य की परत है उसका नाम एर्कोइड मैटर, और सबसे आंतरिक परत है उसका नाम है पायामेटर। सबसे मोटी जो है, मोटी परत ये है, ठीक है ना, और सबसे पतली परत जो है ये है, पतली परत है ये, ट्रांसपेरेंट यानी पारदर्शी भी होती है। ये क्या होती है? अंदर वाली पारदर्शी भी होती है, ट्रांसपेरेंट होती है, ठीक है।
ये अपारदर्शी होती है। क्लियर हुई बात? ठीक है। तो सबसे मोटी परत ये होती है बाहर वाली, सबसे पतली ये होती है, ये तो अपारदर्शी है, ये पारदर्शी होती है। सबसे अंदर दिमाग के सबसे नज़दीक कौन सी है? तो पायामीटर है। ठीक है, आर्कोइड मैटर किसके बीच की परत है, डूरा मैटर सबसे बाहर की परत है। क्लियर हुई? तीन पर, तीन परतों से मिलकर क्या बनती है? तो तीन सब परत उप परतों से मिलकर बनता है आपका मेनेजिस लेयर, जो दिमाग की सुरक्षा करती है और जिसके अंदर सूजन आ जाती है। यही लेयर आपके स्पाइनल कॉर्ड के ऊपर भी पाई जाती है। अगर इसके अंदर सूजन आ जाए तो मेनिनजाइटिस रोग हो जाता है, मेनिनजाइटिस रोग हो जाता है। यानी किसके अंदर? मेनेजिस लेयर के अंदर जब सूजन आती है, बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। ठीक है ना, क्लियर हुई? तो ये था दिमाग के बारे में, उसकी सुरक्षा वुरक्षा कर ली हमने। ठीक है, 1650 मिलीलीटर उसका आयतन होता है। ये डीएपी पढ़ाना रह गया था पीछे लेक्चर के अंदर। ठीक है, अब दिमाग को बांटेंगे हम आगे आगे अन्य भागों में। क्या बांटेंगे? अन्य भागों में बांटेंगे। यानी दिमाग जो है उसका भी पार्ट है, उसके सब पार्ट हो सकते हैं, पार्ट हो सकते हैं, सब पार्ट हो सकते हैं, यानी हम कह सकते हैं भाग उपभाग हो सकते हैं। उसको अलग-अलग तरीके से पढ़ने के लिए हमें अलग-अलग तरीके से उसको अलग-अलग नाम देने पड़ेंगे। ठीक है, हमें देने पड़ेंगे या जिसने दिए हैं वो हमें पढ़ना पड़ेगा भैया। ठीक है, तो मस्तिष्क ये हो गया। मस्तिष्क को हम मुख्य रूप से अगर मेनली डिवाइड करें तो तीन भाग के अंदर डिवाइड किया जा सकता है इसको। एक को हम बोलेंगे फोर, एक को बोलेंगे मिड और एक को बोलेंगे हैंड। फोर ब्रेन यानी अगर मस्तिष्क, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और ये हैंड ब्रेन। ठीक है, तो इसको नाम दिया जाता है, क्या नाम दिया जाता है भैया? देखो, इसको बोल दिया अगर मस्तिष्क, इसको बोल दिया मध्य मस्तिष्क और इसको क्या बोल दिया? पश्च मस्तिष्क। ठीक है, और अगर देखें तो आप एक लिख लो, इसका केमिकल नेम जो होता है ना, ब्रेन का केमिकल नेम, तो इसको जाना जाता है इंसीफेलोन। किस नाम से जाना जाता है? इंसीफेलोन के नाम से जाना जाता है। और इसकी जांच के लिए ई ई जी, आपको पता है ई ई जी, ई सी जी तो हमारे दिमाग के बोस के हार्ट के लिए होते हैं। ई ई जी, ई का मतलब इलेक्ट्रो, ठीक है, ई का मतलब इंसीफेलोन, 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 और इसका मतलब है ग्राम। तो इसकी फुल फॉर्म ये होती है। तो इंसीफेलोन, इंसीफेलोन किसके लिए यूज होता है? तो आज के बाद दिमाग में टेंशन नहीं रखनी है, दिमाग को दिमाग से पढ़ना है, ब्रेन के लिए यूज होता है। तो इसका केमिकल नेम है एनसीफेलोन, एनसीफेलोन, ठीक है ना।
क्लियर हो जानी है चाहिए, हो जाएगी क्या? हाँ जी। तो इसका इंसीफेलोन ईसीजी ईईजी मैं साफ कर रहा हूँ, पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मुस्कुराइए मुस्कुराइए मुस्कुराइए, तब याद होगा ना इंसीफेलोन, ठीक है। तो इसका रासायनिक नाम भी हो सकता है जी, इसका भी हो सकता है जी, हाँ जी इसका भी हो सकता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं प्रोइंसीफेलोन, इंसीफेलोन लिख लो, ठीक है। इसको बोलते हैं मिज इंसीफेलोन, इसको बोलते हैं रोम्बो इंसीफेलोन, ठीक है। तो तीनों के रासायनिक नाम है, तीनों के जो रासायनिक नाम है वो इस प्रकार से है, ठीक है। आप इसको याद करना पड़ेगा, आपको याद करना पड़ेगा भैया, क्यों नहीं करोगे, याद करोगे क्योंकि फायदा आपको होने वाला है, ठीक है, फायदा आपको होने वाला है, क्लियर हो जाएगा। रोम्बो, ठीक है, रोम्बो इंसीफेलोन। इंसीफेलोन आपको काट के देखो तो कुछ भी नहीं है, प्रो मैस रोम्बो, तीनों शब्द याद कर सकते हो आप, थोड़ा सा एडवांस आपको पढ़ना है तो, ठीक है। अब ये तीन जो दिमाग है ना, इनको भी, यानी अग्र मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, तीन नाम में तो जाना गया। अब इसको भी आगे भागों में बांटा जा सकता है। अब उसके नाम मैं आगे आगे लिखता जाऊंगा, आप देख लेना। फोर ब्रेन के दो पार्ट होते हैं, सेरी बेलम, सेरिब्रम, यानी परम मस्तिष्क। बहुत सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं परम मस्तिष्क, ठीक है। उसके बाद आता ओल्फैक्टरी लोब, ओल्फैक्टरी लोब, ठीक है। थैलेमस, हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस, ठीक है, तो इसको भी आगे अलग अलग भागों में बांटा जा सकता है, थैलेमस, हाइपोथैलेमस, ठीक है, ऑल्फैक्टरी लोब, और उसके बाद है cerebellum, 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 cerebrum, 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 cerebellum अलग पार्ट है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। मिड ब्रेन उसको आगे कुछ भागों में नहीं बांटेंगे आप, आपको टेंशन ही नहीं देंगे ना। इसको भी हम आगे अलग अलग भागों में बांट देंगे। एक तो होता है इसका सेरिबेलम, सेरिबेलम, अनुमस्तिष्क, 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 ठीक है, यानी अनुमस्तिष्क। डायग्राम भी बनाएंगे, सब कुछ समझाएंगे आपको, ठीक है। ब्रेन स्टेम, ब्रेन स्टेम क्या हो गया मेरे को आज, ठीक है। ब्रेन स्टेम को आगे बांट सकते हैं हम पोन्स वेलियाई, वेरियोलाई और medulla, medulla oblongata, oblongata, pons Varolii, pons Varolii, ठीक है, मेडुला ओब्लोंगाटा, ओब्लोंगाटा, ठीक है। तो इसको हम कितने भागों में बांट सकते हैं आगे, अलग-अलग भागों में, यानी सेरिबेलम क्या है इसको पढ़ेंगे हम, ब्रेन स्टेम क्या है, पोन्स वेलियाई क्या है, मेडुला ओब्लोंगाटा क्या है, हाइपोथैलेमस क्या है, थैलेमस क्या है, ठीक है, ओल्फैक्टरी लोब क्या है और सेरिब्रम क्या है। इसको हम अलग-अलग से पढ़ेंगे एक-एक चीज़ को। उससे पहले यहाँ पर एक छोटा सा बनाते हैं दिमाग, ठीक है ना। तो ये हम लिख लेंगे, आप लिख लोगे बढ़िया से, जल्दी से जल्दी लिख लोगे इस बात को, ठीक है। अब जो ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये, ठीक है, ये बना दिया आपका दिमाग। ये क्या बना दिया आपका दिमाग, ओ ये बना दिया दिमाग, ठीक है। आगे जा रहा है, बहुत लंबा जाएगा, बहुत लंबा दंगल चलेगा रे भैया।
ये आपका बन रहा है दिमाग, बनाने की कोशिश करो, ठीक है ना। कोशिश करो, कोशिश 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 कोशिश। कोशिश की जाए तो बच भी सकते हो, है ना, है ना। ये बन गया दिमाग, ये बन गया दिमाग, ये बन गया दिमाग, ये बन गया दिमाग, ये बन गया दिमाग। हो जाएगा, बना लोगे या नहीं बना पाओगे? ऐसे ही तो बनाना है यार, जैसे हमारी फूल गोभी होती है उसकी तरह बनाओ, दिमाग बन जाता है। ठीक है, अलग अलग उसको नाम दे दिया जाता है, कुछ नहीं होता। ठीक है, मार्कर आपको ज़्यादा दिखाई नहीं देता तो हम ऐसे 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 नहीं तो इसको और बना देते, थोड़ा सा रंगीन है ना, रेड मार्कर दिखाई देता तो इसको और रंगीन बनाया जाता। देखो ये दिमाग आपका, ऐसे पढ़ो इसको बस, ठीक है। ये दिमाग है ना, ये ऊपर वाला भाग जो आपको फूल गोभी या जो आप खुम्बी खुम्बी उसकी तरह, तो उस वाले भाग को बोलते हैं अग्र मस्तिष्क। ये किसका भाग है? अग्र मस्तिष्क का सेरी ब्रह्म भाग है। ये कौन सा भाग है? सेरी ब्रह्म है, यानी ये परम मस्तिष्क है, परम है मस्तिष्क है।
ठीक है, तो ये परम मस्तिष्क है आपका भैया। ठीक है, ये आपका मिड ब्रेन है जो बीच के अंदर पाया जाता है, इसे क्या बोल देंगे, मिड ब्रेन यानी मध्य मस्तिष्क है ये आपका। ठीक है, मिड ब्रेन बोल देंगे। ये आपका है, ये यहाँ पर आपका पाया जाता है, इसके पीछे हाइपोथैलेमस, ये थैलेमस नजर आ रहा है क्या यहाँ से, थैलेमस है। ठीक है, तो ये थैलेमस है, यहाँ पे मैं टी लिख देता हूँ, ठीक है, टी समझ जाना आप। ये एम मध्य मस्तिष्क है, ठीक है, और ये सी आपका, और ये है हाइपोथैलेमस, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं एच टी, ये हाइपोथैलेमस है, और ये आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड है, मैं पी टी लिख देता हूँ यहाँ पे। ठीक है, पिट्यूटरी यानी पीयूष ग्रंथि, ये पीयूष ग्रंथि है, पीयूष ग्रंथि के पीछे का भाग हाइपोथैलेमस होता है, हाइपोथैलेमस का भाग पीछे का भाग थैलेमस होता है। हाइपो आगे का मतलब थैलेमस, थैलेमस से आगे का भाग हो जाए उसे हाइपोथैलेमस कहते हैं। तो यहाँ पे थैलेमस है, यहाँ पे हाइपोथैलेमस है, और ये आगे पीयूष ग्रंथि है। बीच का भाग मध्य मस्तिष्क है, पीछे का भाग है पश्च मस्तिष्क है। पश्च मस्तिष्क का सबसे उभरा हुआ भाग है सेरिबेलम। क्या है? सेरिबेलम। ये जो आपको ट्री सा दिखाई दे रहा है, एक पूरा गोल चक्कर सा नजर आ रहा है, जिसे हम छोटा दिमाग कहते हैं, वो दिमाग यहाँ पे है, सेरिबेलम पीछे वाली भाग में। ऐसे ऐसे करोगे आपको नज़र भी आएगा, एक अलग आकार की आपकी हड्डी नज़र आएगी आपको। ये होता है आपका पोन्स वेरियोलाई। क्या है पोन्स? और सबसे लास्ट का भाग होता है मेडुला ओब्लोंगाटा, मेडुला ओब्लोंगाटा। और ये आगे फिर स्टार्ट हो जाती है स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड यानी मेरु रज्जु, मेरु रज्जु, मेरु रज्जु, यानी ये दिमाग है आपका भैया, ये दिमाग है, दिमाग के आगे ये भाग है आपका, ठीक है ना, ये अलग अलग भाग है। ये अगर मस्तिष्क का भाग है पूरा का पूरा ढक के रखता है, उसके बाद मध्य मस्तिष्क, ये पोन्स, और ये कौन सी है, मेडुला ओब्लोंगाटा है, और पीछे का भाग जो यहाँ पर सेरिबेलम स्थित है। यहाँ पे थैलेमस है, यहाँ पे हाइपोथैलेमस, और यहाँ पे आगे पीयूष ग्रंथि पिट्यूटरी ग्लैंड स्थित होती है। तो ये मैंने एक अलग से स्ट्रक्चर आपको दिखाया है, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपके पार्ट हो जाएंगे, आपको समझने में कोई दिक्कत आएगी नहीं मेरे हिसाब से तो, है ना रे? या आएगी या नहीं आएगी, आएगी तो आएगी, आएगी नहीं आएगी, या तो आएगी या नहीं आएगी, दोनों में से एक होगा, ठीक है। ये हो गया भैया ये, ठीक है। लिखना शुरू करते हैं। ये वाला भाग परम मस्तिष्क, हम सबका नाम लिख दिए हैं, आपने भी मैं आशा करता हूँ लिख लिया होगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं अगर मस्तिष्क यानी फोर ब्रेन से। इसके मैंने आपको भाग बता दिए, दोबारा नहीं बताऊंगा। अगर मस्तिष्क को अलग अलग भागों में बांटा जाता है। सबसे बड़ा भाग है अगर मस्तिष्क, सबसे बड़ा भाग है, लार्जेस्ट पार्ट ऑफ ब्रेन, सबसे बड़ा भाग है, ठीक है, सबसे बड़ा भाग है जो अलग अलग विकस, सबसे विकसित, सीधा पूछे तो सबसे विकसित है, विकसित भाग है। पूरे दिमाग को कवर करने वाला, पूरे दिमाग को ढकने वाला, ठीक है, ढकने वाला भाग है। क्लियर। तो ये अगर मस्तिष्क ही है, अगर मस्तिष्क का भाग हो गया तो क्या हो गया, अगर मस्तिष्क पूरे दिमाग को ढक के रखता है, सबसे विकसित पार्ट जो हमारा यहाँ पे यही है, ठीक है, और हमारे सबसे बड़ा भाग है वो भी यही है, ठीक है। इसका एक भाग होता है जिसको हम बोलते हैं सेरिबेलम, सॉरी सेरिब्रम जिसको हम बोलते हैं, सेरिब्रम बोलते हैं, ठीक है। ये सेरिब्रम क्या सिस्टम है इसको हम पढ़ेंगे। अगर परम मस्तिष्क क्या होता है, परम मस्तिष्क क्या होता है, ये परम मस्तिष्क जो है एक छाते जैसी संरचना है जो पूरे दिमाग को कवर करता है। ब्रेन, आप कह दो all part of brain covered by it, ठीक है। मेरे मार्कर यार बहुत गुस्सा आता है यार मेरे को, क्या करूं फिर बताओ। दिमाग के सभी भागों को ढक के रखता है, ढक कर रखता है, ठीक है। Highly develop part of brain, दिमाग का सबसे विकसित हिस्सा है, दिमाग का, मस्तिष्क का सबसे विकसित हिस्सा है। बताएंगे भैया कैसे है, क्यों है, ठीक है। Two by three part of brain, दिमाग का दो बटा तीन हिस्सा है, ठीक है। अकेला अस्सी परसेंट कवर करता है, अकेला अस्सी परसेंट कवर करता है, तो अस्सी परसेंट भाग जो है दिमाग का कौन कवर करता है, तो सबसे बड़ा भाग कौन सा है दिमाग का, ये सेरिब्रम। अस्सी परसेंट कवर कौन करता है, ये सेरिब्रम। दो बटा तीन भाग कौन कवर करता है, ये सेरिब्रम।
हो जाएगा। सबसे डेवलप कौन सा है? बड़ा है, डेवलप है, यानी पूरा विकसित है, सारी प्रकार की बातें, जितनी बातें उतनी बातें, सब बातें, ये बातें, वो बातें, सब बातें किसके पास है? सेरिब्रम के पास है, सेरिब्रम के पास है, ठीक है। इसको भी आगे अलग अलग भागों में बांटा जा सकता है, ठीक है। सेरिब्रम अलग अलग भागों में बांटा जा सकता है। सेरिब्रम वैसे दो भागों में बंटा होता है, मेनली कितने भागों में बंटा होता है? दो भागों में बंटा होता है। ये कोई ना कोई मान लो क्या है, गोला है, तो गोले को स्फेयर बोलते हैं, और जब इसको काट दिया जाए बीच से तो आ, इसको हेमिस्फेयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हेमिस्फेयर, ठीक है। तो हेमिस्फेयर, तो सेरिब्रम जो है वो दो भागों में बंटा हुआ है मुख्य रूप से। तो एक को क्या बोलेंगे? मेरा राइट वाला राइट हेमिस्फेयर है, ठीक है। ये भाग मान लो दो भागों में बंटा हुआ है, सीधा कह देता हूं मैं, सीधा ये भाग दो भागों में बंटा हुआ है, एक ये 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 ये, ठीक है, दो भागों में, ऐसा देखा भी होगा दिमाग में। तो एक भाग राइट और दूसरा भाग क्या कहलाएगा जी? ये तो लेफ्ट कहलाएगा, ठीक है। मैं साफ ही कर देता हूँ यार, झंझट ही खत्म करता हूँ। दो मिनट का आराम लेना पड़ेगा यार, क्योंकि मेरे मार्कर है ना, मार्कर मेरे जवाब दे गए बेचारे। Right hemisphere, left hemisphere, sphere sphere को फिर हम अलग अलग भागों में बांटेंगे, ठीक है। तूने धोखा किया, अब तुझको धोखा मिलेगा। कितनी मेहनत कर रहा हूँ आपके लिए यार, और एक आप हो, एक कमेंट भी नहीं कर सकते, एक मैसेज भी नहीं कर सकते, सर बहुत बढ़िया पढ़ा रहे हो। अरे कम से कम यही कमेंट कर दो, सर आप बहुत घटिया पढ़ा रहे हो, कम से कम पढ़ाना ही छोड़ दें, ठीक है। कोयले की दलाली में हाथ काले भी हो जाते हैं देखो। सर डिजिटल बोर्ड दे आओ, किसने कहा है मार्कर से मत्था मारो, अमीर लोगों के काम है भैया, हम गरीब मास्टर हैं यार, कहाँ से लेके आएंगे, है ना। मार्कर इकट्ठे कर लेंगे आप, ठीक है। अब ये राइट वाली साइड है, इसलिए इसको क्या बोल दिया, राइट हेमिस्फेयर बोल दिया, हेमिस्फेयर बोल दिया। यानी मेरे को लग रहा है आपको दिखाई दे रहा है, यानी इसको दायां गोलार्ध बोल दिया।
गोलार्ध यानी गोले का आधा दायां गोलार्ध। इसको हमने बोल दिया लेफ्ट हेमिस्फेयर, लेफ्ट हेमिस्फेयर यानी इसको बोल दिया हमने, क्या बोल दिया? दायां नहीं बायां, बायां गोलार्ध। क्या बोल दिया इसको? बायां गोलार्ध बोल दिया। यानी जो दिमाग है ना, दिमाग, जैसे ये दिमाग था जो हमारा ना, इसको भी हमने कितने भागों में अब बांट दिया है? दो भागों में बांट दिया गया इसको भैया, दो भागों में, ठीक है ना। और जो बांटता है ना उसको क्या बोलते हैं? सेप्टम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेप्टम बोलते हैं, ठीक है ना, सेप्टम बोलते हैं। तो वो याद मत करो आप, कोई दिक्कत नहीं। इसके बीच में हिप्पोकैम्पस स्थित होता है। अब इस भाग को भी हम आगे चार भागों में बांट देते हैं। कितने भागों में? एक को चार, इस part divided in four part, यानी एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यानी एक गोलार्ध है वो भी आगे कितने भागों में बंटा हुआ है? चार भागों में बंटा हुआ है, चार भागों में। कितने भागों में? चार। ये भी कितने में है जी? चार भागों में। यानी एक गोलार्ध जो है वो भी आगे चार चार भागों में बंटा हुआ है, यानी चार और चार आठ भाग हो गए जी। लेकिन आप चार इसके चार एक ही नाम देंगे, यानी जोड़ा बन गया ये। क्लियर हुई बात? यानी चार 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 चार। तो परम मस्तिष्क देखो, ठीक है, ये तो हो जाएगा आपका, मुझे पता है, हो जाएगा ना, हो जाएगा जी, हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, ठीक है। यानी अगर मस्तिष्क था ना, अगर मस्तिष्क का भाग था एक परम मस्तिष्क, ठीक है ना, उच्चारण उच्चारण अपने सही नहीं होते भैया, सीधी बात है। इसको आपा ने बांट दिया गोलार्ध के अंदर। किसमें बांटा? गोलार्ध में। और एक गोलार्ध में भी कितने भाग हो गए? चार भाग और हो गए। और चार भाग के नाम लिख लो, स्पीड से लिखो, स्पीड से लिखो, यानी एक दो तीन चार, एक दो तीन चारों के नाम ओसी पिटल लोब, ठीक है, पेरी एटल लोब, फ्रंटल लोब, टेम्पोरल लोब। तो इसके चार लोब होते हैं, एक हेमिस्फीयर के चार लोब हैं आगे, ठीक है ना। तो इसको हम अलग-अलग नाम से जानते हैं, पेरिएटल, फ्रंटल, कुछ भी नहीं है। जो चार, जो हड्डी आपकी देखो, फ्रंटल हड्डी है, ठीक है ना। ओसीपिटल है, पेरिएटल है और टेम्पोरल है। टेम्पोरल के साइड में जो भाग है उसके नज़दीक लगता है उसको टेम्पोरल, जो ओसीपिटल पेरिएटल के नज़दीक लगता है उसको पेरिएटल और ओसीपिटल, और जो मत्थे के पास सामने फोरहेड जो आपका है उसके सामने जो भाग है उसको फ्रंटल लोब बोल दिया। कुछ नहीं बस, ठीक है। आपको बस इतना याद करना है, ये नाम कहीं सुने सुने नज़र आने चाहिए आपको। फिर मैंने लिखा है, आपको लिखने हैं, ठीक है। ज़्यादा मत्था नहीं मारना। अगर आपको हड्डी याद है, मैंने हड्डी करवाई थी, एक एक हड्डी का नाम बताया था, अगर हड्डी याद है तो ये नाम भी याद हो, हो जाएंगे। लेकिन इतना याद रखने के बाद दो बातें और लिख लेना आप। लिखा दूँ क्या, लिखा दूँ क्या, लिखा दूँ क्या, लिखा दूँ क्या, ठीक है। ये आपका जो दिमाग है ना, इसके अंदर इस इस प्रकार से आपको ये ऐसे ऐसे निशान नज़र आ रहे होंगे, ठीक है ना। तो ये निशान क्या हैं, इन निशान को बोलते हैं, ठीक है, इस निशान को बोलते हैं, इस पूरे भाग को तो बोलते हैं सल्कस। क्या बोलते हैं, सल्कस। इस भाग को बोलते हैं ग्राई, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, गायरे बोल देते हैं, ग्राई बोल देते हैं, ठीक है ना। और जो नीचे तक धंस जाता है उस भाग को बोलते हैं फिशर। क्या बोल देते हैं, फिशर, ठीक है, नीचे तक धंस जाता है। तो ये शब्द भी याद रख लेना, सल्कस, ग्राई, फिशर, ठीक है। बाकी ज़्यादा डीप नहीं जाना चाहते, छोड़ दो उसको, छोड़ दो। ग्राई, फिशर, सल्कस क्या होते हैं, कहीं पे सुन लिया होता तो काम आएगा आपको, ठीक है ना। बिसर कहीं नहीं ये शब्द हमने सुना था, मैं इसको करवा तो सकता था यार। हम्म, अब हमें क्या याद करना है, पता है आपको क्या याद, कुछ भी याद नहीं करना। सेरिब्रम के कार्य क्या है, क्वेश्चन यहाँ से बनता ही बनता है। सेरिब्रम के कार्य क्या है, बहुत कार्य हैं इसके। सेंटर ऑफ इंटेलिजेंस, बुद्धिमत्ता का केंद्र किसे कहा जाता है, बुद्धिमत्ता का केंद्र किसे कहा जाता है, ठीक है। मैथ सोल्व करना आपको यहाँ से करना होगा, रीजनिंग सोल्व करनी है आपको यहाँ से करनी होगी। मैं इकट्ठे लिखा रहा हूँ, अलग अलग लिखाता तो कंफ्यूज हो जाते हैं आप, ठीक है। पर्सनैलिटी डेवलपमेंट जो होगा, मेंट जो होगा वो भी यहाँ से होगा। स्पीच अंडरस्टैंडिंग स्टैंडिंग, डिंग डिंग भूल जाता हूँ मैं भैया, ड्यूटी करके आया हूँ ना थोड़ा सा, ठीक है, स्पीच अंडरस्टैंडिंग। उसके बाद आपका सोचना समझना, मेमोरी पावर जो आपकी वो यहाँ से होगी, ठीक है। क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी, आर्ट यहाँ से होगी, ठीक है। उसके बाद आपका मैथ हो गया, डायरेक्शन हो गई, टेम्परेचर हो गया, ह्यूमिडिटी हो गई, टेम्परेचर हो गया, ह्यूमिडिटी हो गई, उसको पहचानने का काम करेगा। आर्ट हो गया, आइडिया हो गया, आर्ट हो गया, आइडिया भी लिख लो साथ में, आइडिया, विचार, ठीक है। इतनी चीज़ें याद कर लो आप। कैलकुलेशन हो गई आपकी, रीजनिंग हो गई, मैथ हो गया, इसके साथ आप कैलकुलेशन लिख लो आप, ठीक है। यानी आपके जो मेन मेन चीज़ें जो है ना, मेन मेन चीज़ें जो है आपके दिमाग के द्वारा जो की जाती है। मान लो आपको मैथ करना है, याद करने में कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से कुछ बहुत आसान से याद हो जाएगा यार, ठीक है। जैसे मैं कह दूँ आपको मैथ करना है, मैथ के लिए क्या चाहिए? कैलकुलेशन, रीजनिंग, रीजनिंग करनी है आपको, तर्क शक्ति चाहिए, यानी रीजनिंग करते हो आप, लॉजिकल रीजनिंग करते हो, उसके लिए आपको क्या चाहिए? कैलकुलेशन चाहिए। तो कैलकुलेशन मैथ रीजनिंग एक ही तो बात है, कैलकुलेशन मैथ है रीजनिंग एक ही तो बात है। जो कहाँ से करनी होगी आपको, अगर वो आपको आती है तो वो किससे आती होगी आपको? सेरिब्रम से आती होगी। वैसे इसके लिए टेम्पोरल हो गया, अलग-अलग से ओसीपिटल अलग से काम करता है, तो वो अलग-अलग चीज़ें अलग-अलग करती है। जिसको आइडिया आता है, आपके दिमाग में विचार आता है, तो वो कहाँ से आएगा? इससे आएगा। आपके शरीर में क्रिएटिविटी है कोई, क्रिएटिविटी का मतलब क्या है? आप कितने क्रिएटिव हो, आप कुछ चीज़ में निपुण हो, ठीक है। निपुणता जो आपके अंदर आएगी, क्रिएटिविटी का मतलब निपुणता जो आएगी, जैसे घड़े बनाने में आप निपुण हो, आप कोई चीज़ में निपुण हो, आप, अ, पढ़ाने में निपुण हो, आप पढ़ने में निपुण हो, तो निपुण का मतलब हो गया कोई काम करने में आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हो, ठीक है। तो क्रिएटिविटी वो भी दिमाग यहाँ से आएगी, ठीक है। मेमोरी पावर, आपकी मेमोरी यानी आप कितना कुछ याद कर पाते हो, पढ़ा हुआ कितना कुछ याद कर पाते हो, तो वो भी किसके कारण है? वो भी किसके कारण है? सेरिब्रम के कारण। क्रिएटिविटी, आर्ट हो गया, आइडिया हो गया, विचार आते हैं, आर्ट कला है, आपके अंदर कोई कला है, जैसे किसी में डांस करने की कला, कोई टिकटॉक पे वीडियो बनाने की कला है, ठीक है।
किसी को रील बनाने की कला है, ठीक है, किसी को जुल्फें हिलाने की कला है, किसी को अलग अलग कलाएं होती है, जैसे कोई भी कला आप में भी होगी ज़रूर, ठीक है, तो वो कला भी आपके इस दिमाग से आती है, यानी सेरिब्रम से आती है। टेम्परेचर ह्यूमिडिटी को पहचानने का जो काम करता है वो भी ये करता है। टेम्परेचर मेंटेन करने का काम और कोई करता है, लेकिन पहचानने का काम जो करेगा भी टेम्परेचर क्या है, ह्यूमिडिटी कितनी है, ह्यूमिडिटी का मतलब हुमस, ठीक है ना, हुमस कितनी। और सेंटर ऑफ, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है सेंटर ऑफ इंटेलिजेंस किसे कहा जाता है, बुद्धिमत्ता का केंद्र, यानी जितनी बुद्धि है ना वो आपकी किसके कारण है, वो इस दिमाग के कारण है, तो सेरिब्रम के कारण हो गई आपके, ठीक है। तो ये बातें याद कर लेना आप आराम से, ठीक है। इसके बाद आपका आता है ऑल फैक्ट्री लोब, कुछ भी नहीं है बस olfactory lobe, olfactory lobe. Cerebrum, cerebellum पढ़ लिया हमने, सॉरी सेरिब्रम पढ़ लिया हमने, ये तो कंफ्यूज करते हैं यार, क्या बताऊं अब। ऑल फैक्ट्री लोब जो है वो क्या काम करता है, ऑल फैक्ट्री लोब जो होता है ना, स्मेल एंड टेस्ट को पहचानने का काम करता है बस, ठीक है, यानी स्वाद व स्मेल को क्या बोलते हो, गंध पहचानने का काम करता है, गंध पहचानने का काम करता है। इतना लिखना है आपको। ऑल फैक्ट्री का मतलब ही होता है सूंघना, ठीक है ना, सूंघना, सूंघना, ठीक है। तो सूंघने का काम जो है, यानी आपके नाक से और आपके जीभ से जो कनेक्ट है, आपकी नर्व जो है, आपकी तंत्रिकाएं हैं, वो कहाँ तक लेके जाती है, आपके ऑल फैक्ट्री लोब तक लेके जाती है, और वो स्वाद को पहचानता है, अभी खट्टा मीठा क्या है, कड़वा है, नमकीन है, मिर्ची लगी है, तीखा है, तो वो पहचानता है। कुछ भी याद नहीं करना थैलेमस में, थैलेमस। और इसके बाद आता है हाइपोथैलेमस, थैलेमस हो रहा है हाइपोथैलेमस। थैलेमस आपके टच यानी स्पर्श को पहचानने का काम करता है, टच स्पर्श पहचानने का जो काम करेगा ये करेगा। आपको कोल्ड लग रहा है, ठंडा लग रहा है, ठंडा लग रहा है, आपको हॉट लग रहा है, गर्म लग रहा है, ठंडा गर्म पहचानने का जो काम करता है, यानी स्पर्श कैसा है, कोल्ड है, ठंडा है, गर्म है, और आपके जो पेन है यानी दर्द को पहचानता है, दर्द, ठीक है ना, दर्द, मेरे सीने में कितना दर्द है तुझे क्या पता रे, ठीक है ना। तो ये जो दर्द को पहचानने का काम करता है, ठंडा गर्म दर्द, चोट लगेगी, दर्द होगा ना, तो दर्द को पहचानने का काम जो करेगा ना वो थैलेमस करेगा। स्पर्श के साथ ठंडा गर्म स्पर्श है उसको पहचानने का काम कौन करेगा, तो आप कहोगे ये करेगा। हाइपोथैलेमस क्या करता है, इसमें ऑस्मो रेगुलेटरी सेंटर होता है और इसके अंदर थर्मो रेगुलेशन सेंटर होता है। तो आप करो टेम्परेचर जो होता है ना, टेम्परेचर को मेंटेन करता है या नियंत्रण करता है। तापमान को नियंत्रण करने का, तापमान और गर्म में फर्क है, ठीक है ना। गर्म टेम्परेचर ज़्यादा होती है वो चीज़ गर्म लगती है, ठीक है ना। तो टेम्परेचर शरीर का सैंतीस डिग्री सेल्सियस बना के रखता है ये, तो वो कौन रखता है, हाइपोथैलेमस रखता है। शरीर में, बॉडी के अंदर फ्लूइड बैलेंस करता है। शरीर में द्रव, ऑस्मोरेगुलेशन का मतलब द्रव का बैलेंस करता है, यानी समन्वय बनाए रखता है, यानी द्रव का समन्वय बनाए रखने में किसका है, इसका। जितनी भी आपकी फीलिंग्स है, फीलिंग्स है, जितने भी आपकी फीलिंग्स है, यानी आपकी फीलिंग्स को क्या बोलेंगे, फीलिंग्स को फीलिंग्स ही बोलेंगे, ठीक है। जितनी फीलिंग्स आपकी वो सारी की सारी कंट्रोल करता है हाइपोथैलेमस, ठीक है ना, हाइपोथैलेमस। तो हाइपोथैलेमस एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये है, और दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये है, और तीसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये है, यानी इनवॉलेंट्री जो आपकी एक्शन है, यानी आपकी शरीर के अंदर इनवॉलेंट्री एक्शन हो रहे हैं, ठीक है, उनके पर नियंत्रण करने का काम करता है ये। स्पर्श वगैरह वगैरह छोड़ो इस बात को, ये तो आसानी है, यहाँ से क्वेश्चन नहीं आ सकते हैं। फीलिंग्स क्या क्या हो सकती है आपकी, आप बताओ जी। यानी आपकी फील जो होता हो, तो आपको फील होता है जी दर्द, दुख, सैडनेस, दुख। आप किसी से घृणा करते हो, हाँ जी करते हैं, वो हाइपोथैलेमस। प्यार, लव, प्यार करते हो, करते हैं जी, ठीक है। किसी के बारे में आप खुश रहते, आपकी खुशी, ठीक है, आप खुश रहते हो, आपकी खुशी जो है वो भी इस पे डिपेंड करती है। किस पे? इस पे, ठीक है। आप कितने क्रूअल यानी निर्दयी हो, इस पे डिपेंड करती है। आप अपसेट हो, आप हंगर, आपकी फील हंगर यानी आप भूखे हो, थ्रस्ट यानी आप प्यासे हो, भूख प्यास रोना धोना सारे के सारे कहाँ से हो रहे हैं? हाइपोथैलेमस से हो रहे हैं। और एक हाइपोथैलेमस क्या करता है? पिट्यूटरी यानी पीयूष ग्रंथि पर नियंत्रण करता है, पीयूष ग्रंथि पर नियंत्रण करता है। ठीक है, समझा दूंगा मैं, दो मिनट रुको, बात लिख देता हूँ मैं पूरी, अच्छी अच्छी बातें इसके लिए। और एक और क्या करता है ये पीयूष ग्रंथि पे, इसको न्यूरो इंडोक्राइन स्ट्रक्चर यानी न्यूरो एंडोक्राइन स्ट्रक्चर भी कहा जाता है। और इससे स्रावित होने वाले हार्मोन, ये हार्मोन का स्रावण भी करती है भाई, दस हार्मोन स्रावण करती है ना, तो इस हार्मोन को क्या कहा जाता है? तो न्यूरो हार्मोन कहा जाता है। इससे स्रावित होने वाले हार्मोन को क्या कहा जाता है? न्यूरो हार्मोन कहा जाता है। ठीक है, और हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी ग्रंथि से जुड़ा होता है और ये टेम्परेचर को नियंत्रण करता है। दूसरी बात, शरीर के अंदर द्रव का समन्वय स्थापित करता है, पीयूष ग्रंथि पर नियंत्रण करता है, टेम्परेचर पर नियंत्रण करता है, शरीर में द्रव पर नियंत्रण करता है, हमारी फीलिंग्स पर नियंत्रण करता है। आपको किसी से प्यार हो गया, प्यार हुआ तो रोना धोना पक्का, आपको प्यास नहीं लगेगी, आपको भूख नहीं लगेगी, आप निर्दयी हो सकते हो, आप प्यार पाने के लिए किसी को क्या कर सकते हो, मार सकते हो, करना नहीं है ऐसा, ठीक है, ऐसा कुछ हो सकता है। तो प्यार में आप दुखी भी हो सकते हो, प्यार से आपको दूसरे लोगों से घृणा भी हो सकती है, प्यार से आपको खुशी भी मिल सकती है। तो प्यार से प्यास, भूख, ठीक है ना, नींद ना आए मुझे चैन ना आए, कोई जाए ढूंढ के ले आए, जाने कहाँ दिल खो गया, ठीक है। तो वो दिल विल कहीं नहीं खोआ है आपका, वो यही है, ठीक है। तो दिल दिल को बदनाम करना छोड़ दो। ये सारे के सारे काम तो हाइपोथैलेमस के हैं, पढ़ लिया ना आपने। ये जो है ना सबसे बड़ा कीड़ा जो है आपके, ये जो उम्र है ना आपकी, ये उम्र के अंदर लाइफ सेट कर लो, लव कर लो, दोनों साथ में चलाओगे तो मुश्किल हो जाएगा। तो सबसे पहले अपना ये सक्सेस अपनी जो है उसको पा के रख लो, नौकरी के पीछे अपने आप आएगा, क्योंकि दुनिया खैरियत नहीं हैसियत पूछती है, और हैसियत है तो आपके पास दस रिश्ते आ जाएंगे, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, अच्छे अच्छे रिश्ते आपके पास आएंगे। अगर आप कामयाब न हुए तो जो आपके साथ थी या साथ है या साथ था वो भी ये कह के छोड़ के चला जाएगा भी मेरा पापा मम्मी नहीं मानते। नौकरी लग गई तो कैसे न कैसे मना ही लेंगे, लेकिन अगर नहीं लगे तो वो यही जवाब आएगा सामने से, मेरे पापा मम्मी नहीं मानते। उसके बाद फिर ये भी नहीं और ये भी नहीं, नौकरी भी नहीं, प्यार भी नहीं। तो पहले नौकरी या पहले कोई कामयाबी, फिर उसके बाद ये अपने आप आ जाएगा भैया, ठीक है। तो इंसान किसी के पास रहना शुरू कर दे तो अपने आप उससे प्यार तो हो ही जाता है, तो ये वहम है, ठीक है। तो प्यार प्यार पाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, नौकरी लगना पड़ेगा। तो प्यार किससे होता है, तो वो हाइपोथैलेमस से होता है, ना कि दिल से होता है। दिल एक झूठा, मतलब उसको बदनाम किया जा रहा है, उसके लिए अफवाहें फैलाई जा रही है मार्केट के अंदर, उसको बंद करवाया जाए, ठीक है। सरासर गलत है ये किसी पे इल्ज़ाम लगाना। प्यार दिल से नहीं हाइपोथैलेमस से होता है, दुखी दिल से नहीं हाइपोथैलेमस से होता है, ठीक है। तो आज के बाद कोई कह दे तूने मेरा दिल चुरा लिया तो ये गलत है, ऐसे कहना तूने मेरा हाइपोथैलेमस चुरा लिया, ठीक है ना। ये हाइपोथैलेमस चुरा लिया, दिल चुरा लिया, तेरा दिल मेरे सीने में ते और मेरा दिल तेरे सीने में, ठीक है। तो वो दिल नहीं, आज के बाद ये कहना है मेरा हाइपोथैलेमस तेरे दिमाग में, तेरा हाइपोथैलेमस है मेरे दिमाग में, तो वहाँ से क्लियर कर लेना है। तो प्यार, जितनी भी फीलिंग्स होती है यार, ठीक है, खुश रहना, दुखी रहना, प्यार होना, निर्दयीपना, किसी के प्रति घृणा होना, किसी के प्रति मतलब खुशी होना, किसी को देख के अच्छा लगना, किसी को देख के बुरा लगना, ये सारी फीलिंग्स जो होती है वो हाइपोथैलेमस से जुड़ी होती है। तो हाइपोथैलेमस, ठीक है ना, क्लियर करता है। जिसको आप दिल से जोड़ते हो बातें, वो सारी की सारी यहाँ पे रख देना, ठीक है ना। दिल से सच बोलना, झूठ बोलना, ये सारी की सारी यहाँ से हो रही हैं। क्लियर हुई बात। तो हाइपोथैलेमस आपका अगर मस्तिष्क कंप्लीट होता है, मिड ब्रेन आपका, मिड ब्रेन मध्य मस्तिष्क कंप्लीट कर देते हैं। मिड ब्रेन का कुछ नहीं पूछा जाता आपसे, ऑप्टिक्स करारा वगैरह वो, वो मत पढ़ना आप, ठीक है। दृष्टि आपकी जो है, विजन जो है आपका, दृष्टि यानी विजन, तो आप इसको सीधा भी कह सकते हो देखना। देखना का मतलब आंख, यानी आंख को जो आईज आपकी है उसको कंट्रोल करने का काम करता है मध्य मस्तिष्क, यानी सुनना, ऑडिटरी, सुनना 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 सुनना। सुनना किससे होता है? ऑडिटरी। सुनना आपके किससे होता है? कान से होता है। तो कान को भी कंट्रोल करता है, तो यानी देखना और सुनने को कंट्रोल करता है आपका मिड ब्रेन। और दिमाग का सबसे छोटा भाग है, सबसे छोटा भाग, स्मॉलेस्ट पार्ट ऑफ ब्रेन, दिमाग का सबसे छोटा भाग होता है, ठीक है। तो आप ये भी कह सकते हो हाइपोथैलेमस और किसके पश्च मस्तिष्क के बीच में होता है, या कह सकते हो आप अगर मस्तिष्क, अगर मस्तिष्क व पश्च मस्तिष्क के बीच का भाग है, पश्च मस्तिष्क के बीच का भाग है, ठीक है। ये चीज़ें भी याद नहीं रखनी है। सबसे छोटा भाग है याद रखना है, सबसे छोटा भाग मध्य मस्तिष्क है। देखना और सुनना, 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 एक काम करता है आपका मध्य मस्तिष्क। मध्य मस्तिष्क क्या करता है? देखना और सुनने का काम करता है। तो आपका अग्र मस्तिष्क और मध्य मस्तिष्क कंप्लीट होते हैं, आपका रहता है पश्च मस्तिष्क, ठीक है। याद हो जाएगा ये तो, नहीं होगा तो कल मैं इसको रिवाइज कराऊंगा तो अपने आप हो जाएगा, टेंशन मत लेना। आप लिख लेना, बस लिख लोगे आप, दो बार पढ़ लेना, याद ना हो तो मेरा काम है, ठीक है। पश्च मस्तिष्क, ठीक है। आज मैं थोड़ा सा लेक्चर लेट ले रहा था, ठीक है, उसका कारण ये था मैं ड्यूटी से आया था, थोड़ा सा वैसे भी हो जाता है यार बंदा सात आठ घंटे, मतलब प्रेशर तो होता ही है ना, ठीक है। तो उसमें थोड़ा सा ऐसे है, फिर भी मैंने ये सोचा भी आपका, क्योंकि दो दिन से मैं वहाँ पे रहता हूँ जहाँ पर बाढ़ की संभावना बनी हुई थी, दो दिन से लाइट नहीं आई, इसी के कारण मैं क्या कर रहा था, वीडियो नहीं दे पा रहा था आपको। तो मैंने सोचा जैसे ही लाइट आई तो सबसे पहले ये काम किया जाए भी आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब ना हो, मैं वीडियो शूट करके आपको दे सकूं, ठीक है। तो मेरा फ़र्ज़ मैंने पूरा किया, बाकी आप अपना करो। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं कल दिमाग के साथ।